जो लोग भक्ति के मार्ग पर होते हैं, आमतौर पर आप देखेंगे कि उनमें से ज़्यादातर जल्दी मर जाएँगे। मेरा शरीर इसे भी इस धरती से निकाला गया है।
This was also.
ये भी इसी धरती से निकाला गया था। हाँ? ये भी धरती का एक टुकड़ा है और ये भी धरती का ही टुकड़ा है है ना? अगर मैं सोच सकता हूँ कि ये मैं हूँ तो मैं ये क्यों नहीं सोच सकता कि ये मैं हूँ? ऐसा लगता है कि मेरा दिमाग कुछ अलग है। अच्छा है है ना? ऐसा दिमाग मदद करेगा। पर निश्चित रूप से ये पागलपन है है ना? मेरा ये होना पक्का पागलपन है। कृपया इसे देखिए। मेरा ये होना क्या ये पागलपन नहीं है? आपकी सुविधा केवल यही है कि हर कोई ऐसा है। हाँ, पागल खाने में ऐसा ही होता है। ऐसा ही होता है। सिर्फ़ इसलिए कि हर कोई आपकी तरह है, इससे ये चीज़ सही नहीं हो जाती। मैं जानता हूँ कि हम एक लोकतांत्रिक देश हैं, बहुमत राज करता है, जो भी बहुमत कहता है वो सच बन जाता है। पर अस्तित्व में ऐसे काम नहीं चलता। जो है वो है, जो नहीं है वो नहीं है, बस यही। अगर आप इसके साथ तालमेल में हैं तो जीवन एक तरीके से काम करता है। अगर आप तालमेल में नहीं हैं तो जीवन दूसरे तरीके से काम करता है। ये एक सरल सी बात है। तो अगर आप जानते हैं कि मैं ये नहीं हूँ, बुद्धि से नहीं, अनुभव से, अगर एक स्पष्ट दूरी आ गई है तो इसे एक ओर रखकर चले जाना सहज होगा, है ना? इसे आप बुरे नामों से बुलाते हैं, जैसे मृत्यु। नहीं, मुझे लगता था कि मैं ये लोटा हूँ और मैंने इसे लगातार ढोया। एक दिन मुझे अनुभव हुआ, हे भगवान, ये मैं नहीं हूँ। अब मेरे लिए उसे नीचे रखकर बैठना सहज होगा, है ना? क्या ऐसा नहीं है? तो उन्होंने बस यही किया, आप इसे बढ़ा चढ़ा रहे हैं। आत्मज्ञानी अपने शरीर को छोड़कर चले जाते हैं। जब उन्हें बोध होता है कि वो ये नहीं है तो वो इसे एक और रख देते हैं। अगर उन्हें थोड़ा सा और काम होता तो वो इसे उठा सकते थे। उन्हें कोई काम नहीं था, वो इसे रखकर चले गए। ये जीने का समझदार तरीका है या नहीं? अगर आपको इस लोटे से काम है तो आप इसे हर कहीं ढोएँगे, कोई काम नहीं है तो आप इसे यहीं छोड़ देंगे। इसलिए जब आत्मज्ञान होता है तो नब्बे प्रतिशत ऐसा होता है।
कि आत्मज्ञान और शरीर छोड़ना एक ही समय पर होता है। जब तक आप शरीर की यंत्र प्रक्रिया को नहीं समझते, आप शरीर को बनाए नहीं रख सकते। जो लोग भक्ति के मार्ग पर होते हैं, आमतौर पर आप देखेंगे कि उनमें से ज़्यादातर जल्दी मर जाएँगे। ये मृत्यु नहीं है। जिस पल उन्हें ज्ञान हुआ, वे शरीर को एक ओर रखकर चले गए। आप पूरा इतिहास देखिए, कितने ही योगियों और आत्मज्ञानियों ने 28 से 36 साल की उम्र में शरीर छोड़ दिया। वे उसी उम्र में चले जाते हैं। क्या आपने इस पर ध्यान दिया है?
There are… So India is replete with such people.
Bharat में ऐसे लोगों की भरमार रही है, उनके जाने का यही समय है। आपने रामकृष्ण परमहंस के बारे में सुना है? आपने विवेकानंद के बारे में सुना है? वे पहले योगी थे जो अठारह में यूनाइटेड स्टेट्स आए थे।